हेलो एवरिब्रों चलिए आज बनालेते केले के फूल यानी मोचा से बनी बहुती पॉस्टिक सी सबजी, यह सब्जी बहुती गुनो से भरबूर है चलिए देखते हैं बनाना मोचा की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले मोचे केले के जो फूल है उसके बीच में एक हाट पार्ट होता है उन्हें हमें अलग कर लेना है अब हम नमाप और हल्दी डालके इन्हें अच्छे से बॉयल कर लेंगे अच्छे से बॉयल होने के वाद साप पानी से इन्हें धोकी रेडी कर लेंगे अब हम ग्रेवी के लिए सरसो के तेल में हम पर लेश्मीरी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर मिला के अच्छे से भून लेंगे अच्छे से भून लेने के बाद ग्रेवी रेडी करने के लिए उनके लिए हम ने जीरा अधरक और लैसन का पिसा हुआ पेस्ट पना के रेडि कर लिया था। अच्छे से इन बहुत dużo बहुत ढ़ेना है अच्छे से भून लेने के बाद इतले हैं अच्छे से पो बहसे हम अच्छे से बोन यहीं जा किले को खोने देंगे हम इस बीच में सब्जीयों को बीच-बीच में थोड़ा चलाते रहेंगे यह सब्जी बहुत ही बेनिफीशियल है जिन लोगों को आइरन से रिलेटेड प्रॉब्लम है वो अपने डाइट में सब्जीयों को शामिल कीजिए खुद भी खाईये बचों को भी सब्जी को जरूर बनाइए अपने घर में बहुत ही मज़ेदार सी सब्जी है यह खाने में जितनी स्वादी स्पेच है अब देखिए सब्जी की ग्रेभी जो यस तरह से रेडि हो चुकी है अब हम यहां पर गरमसाला पाउडर एक ती स्पून डाल देंगे और अच्छे स इन्हें भी हम चला लेंगे सारे सब्जियों के साथ में ताकि गरम मसाला का जो टेस्ट सारे सब्जियों में बहुत अच्छे से मिल जाए अगर आप इसमें चाहे तो मिठास के लिए थोड़ा सा चीनी यूज कर सकते है और नहीं तो स्किप भी कर जाएगे अब आम इनमें हर आपको मेरी वीडियो अच्छा है कि तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें